नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आज सभी को पता है कि हमारे माननीय नरेंद्र मोदी जी का जन्मदिन है। इस मौके पर आज मध्य प्रदेश के कूनो पालपुर सेंचुरी में नामीबिया अफ्रीका से लाए जाने वाले चीतों को छोड़ा जाएगा। अब टाइगर स्टेट में चीतों की एंट्री होगी। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अफ्रीका से आठ चीते लाए जा रहे हैं। चीतों को लाने की स्क्रिप्ट लगभग पचास साल पहले लिखी गई थी, लेकिन किसी कारणवश चीतों को नहीं लाया जा सका था। एमपी को पीएम मोदी का बर्थडे गिफ्ट। एमपी को पीएम मोदी जी का बर्थडे गिफ्ट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने बर्थडे पर 17 सितंबर को आज ही के दिन मध्य प्रदेश के कूनो सेंचुरी में अफ्रीका से लाए गए चीतों को बाड़े में छोड़ा जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी जी के मंच के नीचे ही पिंजरे में चीते रहेंगे। यहाँ पर सात हेलीपैड बनाए गए, जिसमें से तीन नेशनल पार्क के भीतर और चार पार्क के बाहर बाहर वीवीआईपी के आगमन के लिए बनाए गए हैं। पाँच साल में इन चीतों की देखभाल के लिए लगभग पचहत्तर करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है। जानते हैं कब शुरू हुआ था चीतों को लाने का सफ़र। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद लगभग सत्तर साल बाद भारत में चीते दिखेंगे। चीतों के लिए यहाँ पहली सेंचुरी गुजरात के कच्छ में बनाई गई थी, लेकिन बाद में यहाँ प्लान बदल दिया गया। एम के रंजीत सिंह को फॉरेस्ट का सेक्रेटरी बनाया गया। उन्होंने कूलो कूनो पालपुर सेंचुरी ड्राफ्ट तैयार। एम के रंजीत सिंह को फॉरेस्ट सेक्रेटरी बनाया गया। उन्होंने कूनो पालपुर सेंचुरी ड्राफ्ट तैयार किया। तब ईरान से ईरानी चीतों को लाने का प्लान था, लेकिन यह नहीं हो पाया था क्योंकि उन्नीस सौ पचासी में चीतों को लाने की कवायद शुरू हुई, लेकिन ईरानी चीते कम हो गए और प्रोजेक्ट ठंडे बस्ते में चला गया। 2008-9 में नामीबिया से चीते लाने का प्रोजेक्ट तैयार किया गया और केंद्र सरकार से बातचीत की गई। तत्कालीन वन और पर्यावरण मंत्री जयराम रमेश ने एक कमेटी बनाई और कमेटी के अध्यक्ष थे डॉक्टर एम के रंजीत सिंह। 2010 में सुप्रीम कोर्ट में मामला गया और 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कूनो में चीते नहीं, लायन बसाए जाएँगे। लेकिन 2020 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कूनो में चीते बसाए जा सकते हैं और कोर्ट ने कमेटी बनाई और इसके लिए एम रंजीत सिंह को चेयरमैन बनाया गया। नामीबिया से जो चीते लाए जा रहे हैं उन्हें जोड़े में रखा जाएगा।
चीतों के भोजन के लिए सेंचुरी में मोगली चीतल को छोड़ा गया है। यह पेंच नेशनल पार्क से ले जाया जा रहा है। लगभग 500 चीतलों का टारगेट था, लेकिन उतने अभी बारिश की वजह से पूरे नहीं हो पाए हैं। साथ ही इन्हें बकरी का मांस भी दिया जाएगा। और ख़ास बात यह है कि जिन बाड़ों में या जिस सेंचुरी में इन चीतों को छोड़ा जाएगा, वहाँ सभी कुत्तों को वैक्सीनेट किया गया है ताकि इन्हें किसी प्रकार का कोई संक्रमण ना हो।